Start the topic globalwarming. आइए दोस्तों आज चालू करते हैं globalwarming के बारे में जानेंगे globalwarming कैसे होती है। You know that carbon dioxide is one of the component of air. You have also studied the role of carbon dioxide in plant, but if there is excess of carbon dioxide in the air, it act as, as a pollutant. आप जानते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड वायु का एक घटक है। पौधों के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की भूमिका का भी आप अध्ययन कर चुके हैं, परंतु यदि वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता हो तो ये प्रदूषक की भांति कर, करती है। Can you help Paheli find out the answer to her question? On the other hand, कर, क्या आप पहेली के प्रश्न का हल ज्ञात करने में उसकी सहायता कर सकते हैं, जो कि यह है पहेली का question. But how does carbon dioxide content rise in the atmosphere and become excessive? परंतु वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कैसे बढ़ती है और इसका अधिक कैसे हो जाता है? On the other hand, carbon dioxide is continuously being released because of human activities. On the other hand, area under forest is decreasing. Plant utilize carbon dioxide from the atmosphere for photosynthesis, thereby decreasing the amount of carbon dioxide in the air. Deforestation leads to an increase in the amount of carbon dioxide in the air because the number of trees which consume carbon dioxide is reduced. Human activities thus contribute to the accumulation of carbon dioxide in the atmosphere. Carbon dioxide traps heat and does not allow it to escape into space. As a result, the average temperature of the Earth's surface is gradually increase, increasing. This is called globalwarming. तो इसी को ही कहते हैं globalwarming. एक और तो मानवीय क्रियाकलापों के कारण निरंतर कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण में मोचित हो रही है तथा दूसरी ओर वन क्षेत्र घट रहा है। पौधे प्रकाश संश्लेषण के लिए वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करते हैं, जिसके कारण वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कम हो जाती है। वनों मन मनूलन के कारण वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की खपत करने वाले वृक्षों को वृक्षों की संख्या घट जाती है। इस प्रकार मानवीय क्रियाकलाप वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के संचय में योगदान देते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड ऊष्मा को रोक लेती है और उसे वायुमंडल में नहीं जाने देती। परि, परिणाम परिणाम स्वरूप वायुमंडल के औसत ताप में निरंतर वृद्धि हो रही है। इसके विश्व उष्णान globalwarming कहते हैं। तो globalwarming इसको कहते हैं, ये जो मैंने अभी आपको पढ़ाया इसमें globalwarming का ये मतलब बताया है। मैं आपको और डिटेल में समझा देता हूँ कि जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है, जो कि बहुत ज़रूरी है प्लांट्स के लिए, जिससे प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और उससे खाना बनाते हैं, फ्रूट फूड बनाते हैं, उससे वो अपना फोटोसिंथेसिस के ज़रिए वो अपना फ्रूट बनाते हैं। सनलाइट उस पर पड़ती है, जो प्लांट में लीफ होती है, पत्ती, उसके ऊपर उस पर जब सनलाइट पड़ती है और कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट होती है और Water, तो ये इससे फूड बनाते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं, तो और, और अलग-अलग फूड बनाते हैं जिससे इसे एनर्जी मिलती है। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। तो ये मगर अब जो है हम क्या कर रहे हैं, अपने घर बना रहे हैं, इंडस्ट्रीज़ बना रहे हैं और रोड बना रहे हैं, कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें हैं जिसकी वजह से हम जो है जंगलों को काटते जा रहे हैं, फॉरेस्ट को काटते जा रहे हैं, जिसको हम कहते हैं deforestation, leads to an increase in the amount of carbon dioxide in the air, जिसकी वजह से पेड़ जो हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड लेते थे मगर अब नहीं ले पा रहे पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि हम उन्हें काट देंगे तो वो कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ लेंगे, जब वो खुद ही ख़त्म हो जाएँगे तो हमारे घर बन जाएँगे, तो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जो है वो बढ़ जाएगी हवा के अंदर, एयर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की ज़्यादा हो जाएगी और कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा हो जाएगी तो उसको फिर कम नहीं कर पाएँगे वो पेड़। और कार्बन डाइऑक्साइड का काम ये भी होता है कि हीट को अपने अंदर एब्जॉर्ब करना, तो वो हीट को एब्जॉर्ब कर लेती है, जिसकी वजह से हमारे यहाँ पर अर्थ में वो जो रेडिएशन आ रही थी, ग्रीन हाउस इफेक्ट जो मैंने बताया बिल्कुल, तो वो और ज़्यादा गर्मी हो जाएगी और ज़्यादा अपने अंदर ट्रैप कर लेगी। जब कार्बन डाइऑक्साइड एयर में ज़्यादा प्रेजेंट होगी, जब प्लांट कट जाएँगे, जब जंगल पूरा कट जाएगा, सफाया हो जाएगा धीरे धीरे, जब हम घर बनाएँगे, बिल्डिंग, रोड वगैरह, तो फिर उसकी वजह से globalwarming हो जाएगी। कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर हीट एब्जॉर्ब करने की, हीट ट्रैप करने की ताकत होती है, तो हीट ट्रैप कर लेती है और फिर वो बाहर नहीं जाने देती। तो उसकी वजह से हमारी अर्थ का, पृथ्वी का, धरती का जो है टेम्परेचर बढ़ जाएगा, जिसको ही हम कहते हैं globalwarming, विश्व उष्णायन यानी globalwarming। तो इस तरीके से globalwarming होती है। हम पेड़ पौधों को काट देते हैं, यही सब लिखा हुआ है इसमें जो मैंने आपको पढ़ाया, जो मैंने आपको अभी बताया। और ये देख सकते हैं आप इमेज में, ये टाइम्स ऑफ इंडिया का है, ये globalwarming का इफेक्ट दिखाते हुए, ये हमारी अर्थ है और ये देखिए किस तरीके से आग निकल रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी इस तरीके से बढ़ रही है। ये कार्बन डाइऑक्साइड पॉल्यूशन का काम करती है, जब बहुत ज़्यादा हो जाती है, हमारी ज़रूरत तो है, आपने पिछली क्लास में मेरी लेक्चर में सुना होगा, पिछली वीडियो में आप देख सकते हैं कि इससे पहले ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है, उसकी वजह से भी हमारी जो है कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ती है और हीट हीट बढ़ती है जो सन से सन से सूरज से जो किरणें आती हैं वो कुछ हमारे अर्थ एब्जॉर्ब कर लेता है, बाहर नहीं जाने देता। और कार्बन डाइऑक्साइड भी एब्जॉर्ब कर रही है तो इससे बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ जाएगा हमारी अर्थ का, जिसकी वजह से globalwarming हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, अगर कार्बन डाइऑक्साइड अगर ज़्यादा हो गई हवा में तो वो एक पॉल्यूटेंट्स का काम करेगी, पॉल्यूटेंट का काम करेगी। तो फ्रेंड, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें and press the bell icon so do not miss an update of any educational video. So thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।